Hello friends, welcome to MRK study. देखिए इस वीडियो हम देखेंगे 2015 का पेपर देखेंगे, ठीक है। ये है UPRVUNL JE का। तो as like UPSSSC JE का भी इस, इस तरीके का मैंने आपको एक पेपर दिया था, ठीक है। तो UPRVUNL 2015 का पेपर है, हम देखते हैं कैसा है, ठीक है। और जो भी डिप्लोमा मैकेनिकल स्टूडेंट हैं, जो मैकेनिकल के स्टूडेंट जो भी हैं, वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं भाई, पहला क्वेश्चन देखेंगे। देखिए टेक्निकल हम स्टार्ट कर रहे हैं सबसे पहले। तो फ्लूइड मैकेनिक्स का एफ फोर मतलब फ्लूइड मैकेनिक्स है, ठीक है। तो यहाँ पे एक पेपर मिला मुझे, मैं आपको करा रहा हूँ। देखो क्या है, laminar flow developed at a average velocity of zero five metre per second occur in a pipe of ten centimetre radius, the velocity at five centimetre radius is. जैसे दस सेंटीमीटर त्रिज्या के पाइप में पाँच मीटर पर सेकंड के औसत वेग पर लैमिनार प्रवाह विकसित होता है, तो पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या पर वेग इनमें से क्या होगा, ठीक है। ये आपके आंसर है। तो इसमें से जो आंसर होने वाला है वो भाई ये हो जाएगा seven point five metre per second. अब इसको सॉल्व कैसे करेंगे मैं आपको बोर्ड पे कराता हूँ इसको सॉल्व। ठीक, देखिए इस क्वेश्चन में वेलोसिटी कितनी दे रखी है, v बराबर दे रखा है v average, ठीक है, v average दे रखा है फाइव मीटर पर सेकेंड, ठीक है। उसके बाद जो r दे रखी है वो दे रखी है पाँच सेंटीमीटर। अगर हम इसको चेंज करेंगे तो पाँच बटे सौ मीटर में करेंगे तो कितना हो जाएगा यहाँ पे एक बटे बीस, ठीक है, मीटर। उसके बाद कैपिटल आर दे रखी है जो पूछा है, ठीक है, वो है दस सेंटीमीटर। इसको चेंज करेंगे दस बटे सौ तो हो जाएगा एक बटे दस मीटर। तो यहाँ पे जो पाइप है, ठीक है, पाइप की जो रेडियस, ये रेडियस दे रखी है आपकी आर, ठीक है, आर बराबर दस सेंटीमीटर दे रखी है, ठीक है। उसके बाद एवरेज वेलोसिटी दे रखी है वो पाँच मीटर पर सेकंड दे रखी है इसकी, और पूछा क्या है, पाँच सेंटीमीटर रेडियस पर वेलोसिटी पूछी है, ठीक है। तो क्या करेंगे अपन, इसके बाद एक फॉर्मूला होता है यहाँ पे, ये क्या होता है, V average is equal to V max, maximum velocity upon two, maximum velocity upon two होता है। तो यहाँ पे देखिए मैक्सिमम वेलोसिटी कितनी है अपनी, वी मैक्सिमम वेलोसिटी यहाँ पे निकालनी है हमको। तो मैक्सिमम वेलोसिटी हम यहाँ पे निकालेंगे तो क्या हो जा, क्या हो जाएगा, V average velocity into two, तो कितनी हो जाएगी एवरेज वेलोसिटी कितनी देखिए पाँच इंटू टू, ठीक है, तो हो जाएगी दस मीटर पर सेकेंड, ठीक है, यहाँ तक क्लियर। अब उसके बाद एक फार्मूला आता है, वो क्या है, वो होता है V average, V average velocity is equal to V maximum velocity ब्रैकेट में one minus small R upon capital R square, ठीक है, ये होता है। यहाँ पे बस आपको वैल्यू रखनी है, तो एवरेज वेलोसिटी आपको पूछी है, ठीक है। तो वी मैक्सिमम वेलोसिटी कितनी आपने निकालनी है, निकालिए दस निकालिए तो दस रख देंगे यहाँ पे, और one minus R small R कितना दे रखा है, स्मॉल are they रखा है वन बाई ट्वेंटी, तो वन बाई ट्वेंटी का स्क्वायर अपॉन कैपिटल आर कितना दे रखा है वन बाई टेन, तो वन बाई टेन का स्क्वायर, ठीक है। अब इसको सॉल्व करना है, ठीक है, इसको सॉल्व करना है तो कैसे करेंगे, देखो यहाँ पे मैं इसको यहाँ पे कर रहा हूँ, दस तो ये है ही, उसके बाद वन माइनस कितना हो जाएगा एक बटे बी बीस का हो जाएगा चार सौ बटे एक बटे कितना हो जाएगा सौ, ठीक है, ये हो गया इतना दस वन माइनस ये कितना हो जाएगा एक बटे चार सौ, सौ बटे चार सौ हो जाएगा, ठीक है, सौ बटे चार सौ। इसको सॉल्व करेंगे, जीरो से जीरो कितना बचेगा दस, one minus one upon four बचेगा, वो कितना होगा दस इंटू चार में से एक गया, चार एक चार, तीन बटे चार हो जाएगा यहाँ पे। इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा seven point five metre per second, ठीक है। तो seven point five metre per second इसका आंसर हो जाएगा अपना ए आंसर, ठीक है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं तब तक। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए, देखिए भाई the continuity equation for a steady flow study states that, एक स्टेट that, ठीक है, कह रहे कंटिन्यूटी इक्वेशन होती है वो स्टडी फ्लो के लिए कैसी, मतलब किस तरीके से होती है, ठीक है। तो ये बताइए इसका आंसर। देखो मैं डायरेक्ट आंसर बता रहा हूँ आपको सीधे सीधे, ठीक है, मतलब फालतू का वो करने से कोई मतलब नहीं है, ठीक है। ये कह रहा है efflux rate of mass और the control surface is zero, ठीक है, ये होगा ऊपरी तल से द्रव की बहिःस्रावता दर शून्य होती है, तो डी इसका आंसर हो जाएगा, डी इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, Bernoulli equation is related to, तो बर्नौली इक्वेशन होती है वो किससे रिलेटेड होती है बताइए, वो होता है वेरियस फ्रॉम एनर्जी, ठीक है। बर्नौली इक्वेशन होती क्या है वो आपको भी पता होना होना चाहिए। एच बराबर क्या होता है Z plus P upon rho g, rho g plus V square upon two g. ये सब एनर्जी हेड होते हैं, ये जेड होता है वो डेटम हेड होता है, पी अपॉन रो जी ये होता है प्रेशर हेड, और ये V square upon two g होता है, ये होता है आपका वेलोसिटी हेड होता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका वेरियस फ्रॉम एनर्जी, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, match the list fluid property which list second. तो लिस्ट वन से लिस्ट सेकंड को आपको चूज़ करना है, ठीक है। जैसे लिस्ट वन आपके पास है तो यहाँ पे देखते हैं अभी लिस्ट वन में देखिए कैपिलरिटी, कैपिलरिटी होती है वो किससे किससे होगी भाई, सरफेस टेंशन से होगी, ठीक है, सरफेस टेंशन होगी। और उसके बाद वेपर प्रेशर होता है वो किससे होगा भाई बताइए, तो वेपर प्रेशर होता है कैविटेशन से, ठीक है। लो वेपर प्रेशर के कारण कैविटेशन होता है, आपको सबको पता होना चाहिए। विस्कोसिटी होगा वो क्या होगा भाई, विस्कोसिटी बताइए, वो सर शियर फोर्स होगा, और स्पेसिफिक ग्रेविटी होगा, डेंसिटी ऑफ वाटर होगा। तो उसका आंसर जो होने वाला है मैचिंग करेंगे आप, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा भाई, इसका आंसर बताइए क्या हो जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा भाई डी आंसर, ठीक है, ए का डी हो जाएगा। तो देखिए डी आंसर इसका हो जाएगा, ठीक है, मैचिंग कर लेना आप, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इससे क्या है, आपको एक, एक अनुभव मिल जाएगा, इस तरीके का पेपर आता है तो मैं इसलिए करा दे रहा हूँ आपको, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, in flow through a pipe the transition from a laminar to turbulent flow does not depend on, ठीक है, कह रहा है डज नॉट डिपेंड ऑन। तो देखिए आपको रेनॉल्ड्स नंबर आपको पता होना चाहिए, रेनॉल्ड्स नंबर क्या होती है, rho V D upon mu, ठीक है, ये होता है। तो किस पे डिपेंड नहीं होगी वो, ये फ्लूइड में एफ और फ्लूइड मैकेनिक्स है, ठीक है, पहले बता दे रहा हूँ। तो लेंथ ऑफ पाइप पे डिपेंड नहीं होती है, ठीक है, बाकी वेलोसिटी ऑफ फ्लूइड पे डिपेंड होती है, डेंसिटी ऑफ फ्लूइड पे डिपेंड होती है, डायमीटर ऑफ पाइप पे डिपेंड होती है, ठीक है, क्या laminar to turbulent flow depend, ठीक है। तो यहाँ पे एक और चीज़ आपको बता दे रहा हूँ कि रेनॉल्ड्स नंबर जो होता है वो अगर दो हज़ार से कम होगा तो लैमिनार होगा, ठीक है, और रेनॉल्ड्स नंबर की वैल्यू अगर दो हज़ार से ज़्यादा होगी तो क्या होता है, टर्बुलेंट, टर्बुलेंट फ्लो होगा, ठीक है, जानते होंगे टर्बुलेंट फ्लो और लैमिनार फ्लो क्या होते हैं। तो क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखते हैं सिक्स, क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, ये कह रहा था maximum velocity of the one dimensional incompressible flow between two fix parallel plate six metre per second, the mean velocity in metre per second of the flow. दो स्थिर समांतर प्लेट के मध्य एक विमीय असंपीड्य प्रवाह का अधिकतम वेग छः मीटर पर सेकंड है, प्रवाह का मध्य वेग होगा मीटर पर सेकंड में। तो इसका आंसर क्या होने वाला है, इसका आंसर भाई सी हो जाएगा, ठीक है, सी ऐसे हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो मैं आपको अगर इसको करके दिखा दूँ, ठीक है, चलो मैं इसको बोर्ड पे करा दूँगा, परेशान मत हो, ठीक है, आराम से करा दूँगा और देख लेना समझ, क्योंकि न्यूमेरिकल बहुत ज़रूरी है। तो कुछ देखिए यहाँ पे क्वेश्चन दे रखा है, दो समांतर प्लेट है, ठीक है, इसके मध्य असंपीड्य मतलब incompressible flow between two fix parallel plate दे रखा है सिक्स मीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो दो प्लेट के प्रवाह के अधिकतम वेग कितना होगा, देखो you maximum, you maximum की बात करूँ मैं, मैक्सिमम वेलोसिटी आपको दे रखी है सिक्स, ठीक है, और उसके बाद यहाँ पे टू प्लेट के बीच मैक्सिमम वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है, यहाँ पे लिख दे रहा हूँ T W O two plates maximum velocity, ठीक है। तो यहाँ पे फॉर्मूला होता है U max maximum velocity upon average velocity is equal to three by two, ठीक है, ये होता है। तो यहाँ पे मैक्सिमम वेलोसिटी आपको दे रखी है सिक्स, तो सिक्स रख दो, ठीक है। एवरेज वेलोसिटी पूछी है तो कितना हो जाएगा, तीन दूनी तीन बटे दो, ये तो हो जाएगा, तीन से ये काटो दो बार, तो इसका गुणा इधर हो जाएगा, तो वी एवरेज वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, फोर, ठीक है। तो यही आंसर है आपका, ठीक है, समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या है, the velocity distribution in turbulent flow is. तो वेलोसिटी डिस्ट्रीब्यूशन होता है टर्बुलेंट फ्लो के लिए वो लॉगरिथम लघुगणकीय वितरण होता है, ठीक है, क्या होता है, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान याद रखना।
लॉगरिथम्स और डिस्ट्रीब्यूशन, लघुगणकीय वितरण होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखते हैं एट, इन टर्बुलेंट फ्लो, देखिए क्या रहा है, in turbulent pipe flow the velocity distribution inside a boundary layer is, तो बाउंड्री लेयर भी इसमें आता है, तो ये है आपको according to Prandtl's Prandtl's one seventh power law, ठीक है, वन सेवेंथ पावर लॉ। ये ये होता कैसा है, मतलब you upon you max होता है, ठीक है, maximum velocity upon by upon by upon R की पावर वन अपॉन सेवन होता है, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा डीपली स्टडी करनी पड़ेगी तब आपको पता चलेगा कि ठीक है बाउंड्री लेयर पढ़ोगे तब। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए क्या कह रहा है, how the best hydraulic channel cross section is define. तो हाइड्रोलिक चैनल होता है क्रॉस सेक्शन के लिए कैसे डिफाइन करेंगे, the section is that has minimum weighted perimeter, ठीक है, मिनिमम मिनिमम वेटेड पैरामीटर होता है, और वेटेड पैरामीटर के लिए जो आ, वो लिया जाता है M upon A upon P होता है, ठीक है, याद रखना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। वेटेड पैरामीटर के लिए जो पी होती है भी जो वेटेड पैरामीटर होता है पी, ठीक है, पी क्या होता है, वेटेड पैरामीटर होता है, ठीक है, पता होना चाहिए। बाकी चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखिए भाई टेन, क्वेश्चन नंबर टेन देखिए कह रहा है, यहाँ पे एक मिनट रुकना, ठीक है। चलिए तो ये क्वेश्चन नंबर टेन यहाँ पे हिंदी में लिखा हुआ है, इंग्लिश में मैं उसको पढ़ रहा हूँ, ठीक है, इंग्लिश में पढ़ रहा हूँ। कह रहा है a Pelton wheel operate which with a speed six hundred R P M speed of ratio of zero point four four and net head of three hundred metre the diameter of wheel is. कह रहा है छः सौ चक्कर प्रति मिनट वाले चाल जीरो पॉइंट फोर फोर चाल अनुपात व तीन सौ मीटर के वास्तविक शीर्ष के साथ एक पेल्टन व्हील चक्र संचालित किया जाता है। चक्र का व्यास आपको याद करना है, तो व्यास इसका आंसर क्या निकलेगा वन पॉइंट जीरो सेवन। अब इसको कैसे करेंगे आपको मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है, आगे चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, compared to cylindrical draft tube is tapered draft tube. आपको कंपेयर्ड सिलेंडर ड्राफ्ट ट्यूब से और कंप्यूटर ड्राफ्ट ट्यूब से आपको सिलेंड्रिकल ड्राफ्ट ट्यूब और टैपर्ड ड्राफ्ट ट्यूब है उस पर कंपेयर करना है, तो convert more kinetic head into pressure head, ठीक है, convert more kinetic head to pressure head होगा, यहाँ पे इसका आंसर हो जाने वाला है, ठीक है। जब टरबाइन में द्रव का निकास होता है तो उस उस समय द्रव का दाब बहुत ही कम होता है, ध्यान रख लेना, ठीक है। गति ऊर्जा को एक प्रेशर एनर्जी मतलब काइनेटिक एनर्जी को प्रेशर एनर्जी में चेंज करने के लिए ड्राफ्ट ट्यूब का यूज़ करते हैं, ठीक है। ड्राफ्ट ट्यूब होता है D R A F T, draft tube यह पता होना चाहिए। ड्राफ्ट ट्यूब जो होती है वो क्या होती है भाई, काइनेटिक एनर्जी होती है आपके पास, ठीक है। काइनेटिक एनर्जी को आपको प्रेशर एनर्जी में आपको प्रेशर एनर्जी में चेंज करने के लिए ड्राफ्ट ट्यूब का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो सी इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए, why are surge tank in use pipeline. तो पाइपलाइन में सर्ज टैंक जो होता है ऐसे करके इस तरीके से पाइपलाइन यहाँ से जुड़ रही होगी, ठीक है, यहाँ पे पानी भर जाता है, सर्ज टैंक बीच में लगाए जाते हैं पाइप के बीच में। तो to receive the pressure due to water hammer. अब वाटर हैमर क्या है भाई, वाटर हैमर देखो मैं आपको जैसे आपको देखो एक पाइपलाइन है, ठीक है, पाइपलाइन में पानी ऐसे करके, और यहाँ पे आपको एक क्या लगा दिया है, एक यहाँ पे वाल्व लगा दिया है, ये पाइपलाइन पाइप पानी फ्लो कर रहा है इसमें इस तरीके से, ठीक है। अगर और बहुत तेज़ी से पानी फ्लो कर रहा है इस डायरेक्शन में, यहाँ पे इधर निकल रहा है, आपको क्या करना है, अब मान लो कि एकदम से अगर आपने ये वाल्व है ना, ये वाल्व एकदम से बंद कर दिया, सडन क्लोज कर दिया, क्या कर दिया, सडन क्लोज, सडन क्लोज कर दिया, तो जो वाटर की जो लेयर होगी वो एकदम से बहुत तेज़ी से फ्लो करेंगी और पाइप की आ, पाइप की जो सरफेस है उस पर मतलब स्ट्राइक करेंगी, ठीक है, लगेंगी इस पर बहुत तेज़, तो क्या होगा, इस पर पाइप फटने की संभावना हो जाती है, इसी को हम वाटर हैमर बोलते हैं। तो जो सर्ज टैंक लग, जो लगाया जाता है वो वाटर हैमर को बचाने के लिए, ठीक है, pressure due to water hammer, relieve pressure, pressure को रिलीव करने के लिए वाटर हैमर का यूज़ किया जाता है, वो इसका यूज़ किया जाता है सर्ज टैंक का, ठीक है, याद रखना। चलिए पता होगा वैसे सबको, नहीं तो बता दूंगा डिटेल में, ये सारी चीज़ें अच्छी तरीके से बताऊंगा मैं, ठीक है, परेशान ना होना। Centrifugal pump dealing with the mud have an impeller of type. देखिए इम्पेलर तो वैसे तीन प्रकार के होते हैं, ओपन होता है, डबल सक्शन होता है और यहाँ पे क्लोज भी होता है, मतलब लेकिन ओपन ओपन जो होता है ना उसमें मड हम यूज़ कर सकते हैं, मड जो होता है ना कीचड़ होता है, उसके लिए हम यूज़ करते हैं मड, ठीक है, रत रेत है या फिर विस्कस ऑयल है, ठीक है, विस्कस ऑयल होता है, ठीक है, विस्कस ऑयल के लिए हम यहाँ पे ओपन जो है ना क्या कहते हैं सेंट्रीफ्यूगल पंप होता है, उसमें जो इम्पेलर होता है उसको हम ओपन इम्पेलर यूज़ करते हैं। यहाँ पर रेत हो गया, ठीक है, डस्ट हो गया, डस्ट पार्टिकल हो गई, ठीक है, इस तरीके से इसमें यूज़ कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिए, ये भी न्यूमेरिकल है, इसको देखेंगे। Water water is a pumped through a pipeline to high height of ten metre at rate of zero point one metre cube per second if frictional and other loss amount of two five metre the pumping power required kilowatt kilowatt would be. एक पाइपलाइन द्वारा पानी को दस मीटर ऊंचाई तक जीरो पॉइंट घन मीटर पर सेकंड की दर से पंप किया जाता है। यदि घर्षण एवं अन्य हानियों का मान पाँच मीटर है तो पंपिंग के लिए आवश्यक शक्ति किलोवाट में होगी। बहुत ही इंपॉर्टेंट है भाई, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पंप का क्वेश्चन है, तो आपको ध्यान से देख लेना है कि किस तरीके से हम करेंगे इसको। इसका आंसर देखो कैसे होने वाला है, इसका आंसर चौदह पॉइंट, ठीक है, इसका आंसर क्या होगा, चौदह पॉइंट जीरो सेवन होगा, निकाल सकते हो आप, फ्लूइड मैकेनिक्स का क्वेश्चन है। यहाँ पे देखिए क्या कह रहा है, what is the pump through a pump to a height of ten metre at a rate of zero point one metre per second, ठीक है। तो यहाँ पे जो डिस्चार्ज दे रखा है वो zero point one metre per second दे रखा है, तो क्यू मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ कितना, zero point one metre cube per second, ठीक है। उसके बाद दे रहा है दस मीटर हाइट, हाइट दे, हेड आपको दे रखा है, देखो हेड दे रखा है, वो दे रखा है दस मीटर। इसके बाद हेड लॉस दे रखा है एच एफ, ठीक है, हेड लॉस कितना लिखूंगा मैं, पाँच मीटर, हेड लॉस देकर पाँच मीटर। तो यहाँ पे एक फार्मूला आता है पंप की शक्ति, ठीक है, पावर ऑफ पंप, पावर ऑफ पंप क्या होता है भाई, ये होता है P बराबर, ठीक है, यहाँ पे लिख दे रहा हूँ P बराबर, यहाँ होता है रो जी क्यू, क्यू मतलब डिस्चार्ज है, H प्लस एच एफ बटे एक हज़ार, ठीक है, ये किलो वाट में होता है। तो यहाँ पे बस मैं वैल्यू रखूँगा, यहाँ पे देखिए क्या वैल्यू रखूँगा मैं, रो कितना हो गया नाइन पॉइंट एट वन होता है, ठीक है, जी कितना, रो इतना होता है एक हज़ार होता है, ठीक है, रो होता है एक हज़ार, वाटर की डेंसिटी होती है, ठीक है, और जी होता है nine point eight one into Q कितना आपने दे रखा है zero point one, zero point one दे रखा है, एच प्लस एच एफ मतलब एच दे रखा है आपको कितना दस और एच एफ दे रखा है पाँच, ठीक है, फाइव, एक हज़ार, इससे मैं इससे डिवाइड कर दूंगा, ठीक है, और इसका अगर गुणा करा जाएगा तो कितना हो जाएगा यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट नाइन एट, ठीक है, ज़ीरो पॉइंट नाइन एट गुणा पंद्रह, ठीक है, इसका गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा चौदह पॉइंट सात, ठीक है, किलो वाट। तो ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखिए, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखिए, पंप से क्वेश्चन बहुत आए हैं। The work saved by the fitting air vessel to single reciprocating pump. अगर सिंगल रेसिप्रोकेटिंग पंप में अगर हम इस तरीके से रेसिप्रोकेटिंग पंप होता है, ठीक है, यहाँ से पानी निकलता है, यहाँ से, यहाँ से सक्शन होता है, तो रेसिप्रोकेटिंग पंप होता है उसमें क्या होता है, आ, यहाँ पे देखिए ये जो रेसिप्रोकेटिंग पंप होता है वो देखिए क्वांटिटी होती है, आपका डिस्चार्ज होता है वो कम होता है और प्रेशर होता है ना वो ज़्यादा होता है इसमें, ठीक है, याद रखना ये। और सेंट्रीफ्यूगल पंप होता है उसमें डिस्चार्ज ज़्यादा होता है और प्रेशर कम होता है। तो यहाँ पे क्या कहते हैं इसकी जो कह रहा है कि the work saved by fitting air vessel to a single reciprocating pump, मतलब सिंगल रेसिप्रोकेटिंग पंप में जो मतलब वर्क बचाया जाता है, वर्क सेव किया जाता है, तो वो देखिए डबल रेसिप्रोकेटिंग पंप आ जाए तो उसमें उनतालीस पॉइंट टू परसेंट वर्क बचाया जाता है, वर्क सेविंग किया जाता है। सिंगल रेसिप्रोकेटिंग पंप आ जाए तो चौरासी पॉइंट, पॉइंट एट परसेंट वर्क को सेव किया जाता है, ठीक है। यहाँ पे ये कुछ वैल्यू है, आपको याद करनी पड़ेगी। सिक्सटीन देखिए, फ्लूइड मैकेनिक्स का क्वेश्चन है, ये भी सब फ्लूइड मैकेनिक्स में ज़्यादा important. Rotameter is device use for meter, तो रोटामीटर भाई बताइए, रोटामीटर किससे होता है, तो फ्लूइड फ्लो से होता है, ठीक है। रोटामीटर यूज़ करते हैं फ्लूइड फ्लो या मतलब इसको डिस्चार्ज, ठीक है, डिस्चार्ज भी बोल सकते हैं, डिस्चार्ज को भी मतलब मेजरमेंट करता है रोटामीटर, याद रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपको बताना है पिटॉट ट्यूब होती है, ठीक है, पिटॉट जो ट्यूब होती है वो, वो किस मतलब पिटॉट ट्यूब जो होती है वो किसके लिए मेजरमेंट करते हैं बताइए। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है ध्यान से, ठीक है। तो चलिए ये कमेंट बॉक्स में आंसर दे देना, मज़ा थोड़ा सा मुझे भी अच्छा लगेगा कि आपने आंसर दिया है, बाद बाकी बाकी बाद बाकी मैं करा ही रहा हूँ। ये pipeline 20 centimetre diameter, 70 metre long, conveys oil specific gravity 0.95 and viscosity 0.23 newton per second per meter square. If the velocity of oil is 1.38 meter per second, find the difference is pressure between the two end of the pipe. 20 centimetre व्यास की एक पाइपलाइन में जिसमें 70 मीटर की लंबाई, 0.95 विशिष्ट गुरुत्व एवं श्यानता 0.223 न्यूटन इंटू सेकंड वर्ग मीटर मीटर है, तो तेल की प्रभावित हो रहा है, ठीक है, तेल प्रभावित हो रहा है, तो पाइप के दोनों सिरों पर दाब अंतर आपको प्रेशर ज्ञात करना है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा अभी आपको ये याद करना है P one minus P two, ठीक है, ये हो जाएगा आपको one point nine one metre. तो 1.91 मीटर आपको डी आंसर इसका हो जाएगा। देखिए कैसे करेंगे इसको, ध्यान से देखना, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 17 देखिए, ये pipeline 2 centimetre in diameter, ठीक है, उसके बाद क्या 70 मीटर लॉन्ग कन्वे, तो लंबाई कितनी है इसकी, लेंथ है 70 मीटर, ठीक है, 70 मीटर लॉन्ग और 20 सेंटीमीटर डायमीटर है, तो डायमीटर यहाँ पे कितना हो गया 20 सेंटीमीटर, इसको मीटर में चेंज करूँगा मैं तो कितना हो जाएगा बीस बटे सौ, ठीक है, बीस बटे सौ हो गया, कितना हो गया। अब इसके बाद क्या करूँगा मैं, इसके बाद क्या है कि स्पेसिफिक ग्रेविटी जो दे रखी है आपको वो कितनी दे रखी है, and viscosity of newton per second, ठीक है, विस्कोसिटी दे रखी है आपको, तो विस्कोसिटी जो दे रखी है वो दे रखी है zero point two three newton second per metre square. उसके बाद क्या है, if the velocity of oil, velocity of oil दे रखी है, ऑयल की वेलोसिटी दे रखी है वो कितनी दे रखी है 1.38, ठीक है। तो प्रेशर डिफरेंस निकालना है आपको, ठीक है, प्रेशर डिफरेंस, प्रेशर डिफरेंस का फॉर्मूला क्या होता है भाई, प्रेशर डिफरेंस का फॉर्मूला होता है देखिए P one minus P two, ये होता है thirty two mu V L upon rho G D, ठीक है, रो जी डी स्क्वायर। बस मैं वैल्यू रखूँगा यहाँ पे, देखिए यहाँ पे वैल्यू रखूँगा यहाँ पे, तो 32 तो ये हो गया, 32 इंटू म्यू कितना है अपना zero point two three into V, V कितना है 1.38, एल कितना है 70, ठीक है। उसके बाद देखिए जी रो कितना होता है 1000 होता है, जी कितना हो गया 9.81 और डी कितना हो गया, डी कितना है बीस बटे सौ, तो बीस बटे सौ मैं करूँगा स्क्वायर करूँगा तो बीस का कितना आ जाएगा चार सौ हो जाएगा, चार सौ बट्टे सौ का हो जाएगा दस हज़ार, ठीक है, इतना हो गया। इससे देखो तीन जीरो से मैं तीन जीरो एक डिवाइड हो गया, एक जीरो से एक जीरो ये, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद देखिए क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, पॉइंट से पॉइंट इसको हटा देंगे, ठीक है, पॉइंट से पॉइंट हटा दिया। इसके बाद ऊपर क्या बचा, थर्टी टू इंटू ट्वेंटी थ्री बचेगा और वन पॉइंट थ्री एट, ठीक है, वन पॉइंट ऊपर देखिए क्या बचेगा, थर्टी टू इंटू पॉइंट से पॉइंट हटा तो ट्वेंटी थ्री बचेगा, इधर कितना हो गया one point three eight, one point three eight into सत्तर, ठीक है। नीचे क्या बचेगा, नीचे हमारा बचेगा देखो नाइन नौ सौ इक्यासी इंटू चालीस, ठीक है, ये बचेगा। काट के देखो दो से काट दे रहे हैं, दो दूनी चार जीरो, और यहाँ पे ये पैंतीस कट गया, ठीक है, पैंतीस हो गया, दो से दस बार, दो एक दो छः बारह सोलह, तो ऊपर कितना बचेगा सोलह, तो मैं ऊपर गुणा कर लूँगा कितना हो जाएगा सोलह into twenty three, twenty three into one point three eight into thirty five, तो ये ऊपर आ जाएगा कितना one seven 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 four point four, नीचे कितना होगा नाइन एट वन ज़ीरो। जब डिवाइड करेंगे इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा अपना वन पॉइंट एट वन मीटर, ठीक है, ये आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एट देखिए, क्वेश्चन नंबर एट में क्या कह रहा है, ये laminar sub layer act as a, तो लेमिनार सब लेयर जो होती है, सब लेयर होती है, वो एन इंसुलेटिंग मीडियम के लिए यूज़ करते हैं, रोधन माध्यम की तरह यूज़ करते हैं इसको, लेमिनार सब लेयर को, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नाइन नाइनटीन देखिए, in the Moody diagram shown in a figure below friction factor turbulent flow in the smooth pipe is given the curve. नीचे देखिए मूडी चित्र प्रदर्शित है, मूडी चित्र सपाट पाइपलाइन में विद्युत प्रवाह के लिए वक्र दिखाया गया है। तो विद्युत प्रवाह के लिए जो वर्क टर्बुलेंट फ्लो के लिए जो जो वक्र होगा वो कौन सा होगा भाई बताइए। ये आपके पास क्या है, मूडी एक डायग्राम है, मूडी डायग्राम बोलते हैं इसको। तो इसमें जो टर्बुलेंट फ्लो के लिए जो ग्राफ है वो क्या होगा, तो ये डी ग्राफ जो दे रहा है ना ऐसे करके, ठीक है, ये आपका होगा टर्बुलेंट फ्लो के लिए, तो डी इसका आंसर हो जाएगा भाई, ठीक है, डी इसका आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे कह रहा है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, ट्वेंटी क्वेश्चन देखिए, energy loss in a flow through nozzle as a compare to venturimeter. तो एनर्जी लॉस होता है एज कंपेयर टू वेंचुरीमीटर में, वो बराबर होता है, ठीक है, बराबर होता है, इसका याद रखना इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मैं आपको कितने क्वेश्चन कराने वाला हूँ इस वीडियो में, सेवेंटी फाइव, ठीक है, मतलब कुल मिला के एक सौ पचास क्वेश्चन होते हैं टेक्निकल। तो हम मतलब यहाँ से रिवीजन कर सकते हैं, एक पैटर्न पता चल जाएगा इस, इस तरीके से, ठीक है।
तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखिए, ट्वेंटी वन देखिए, what can define be said about the tube flow in the diagram below. तो ट्वेंटी वन में जो है, तो यहाँ पे क्या होगा, डायग्राम तो दे नहीं रखा है इन लोगों ने, ठीक है। तो फ्लो is laminar, ठीक है, लेमिनार फ्लो देगा, तो कह रहा है लेमिनार फ्लो। अब देखो मैं एक, एक डायग्राम बना दे रहा हूँ आपके पास, ये है, ठीक है। अब इस तरीके से आपको एक, जैसे मान लो इस तरीके से मतलब एक डायग्राम है, ठीक है, एक इस तरीके से, तो ये जो है ना, इस जहाँ पे शियर स्ट्रेस होगा वो ज़ीरो होगा, ठीक है, याद रखना शियर स्ट्रेस ज़ीरो होता है बीच में। और जो, जो इस तरीके का ग्राफ बना हुआ है वो you max maximum velocity का ग्राफ है, ठीक है, मैक्सिमम वेलोसिटी का ग्राफ है ये। इस तरीके से ग्राफ आ जाए तो मिनिमम वेलोसिटी का मतलब टाउ ज़ीरो होगा कुल मिला के। चलिए फ्लो is laminar है इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर बाईस देखिए, क्वेश्चन नंबर बाईस देखिए, centrifugal pump gives maximum efficiency of its blade are. तो जो सेंट्रीफ्यूगल पंप जो होता है उसमें जो ब्लेड होते हैं, ठीक है, जो ब्लेड होते हैं वो बेंट बैकवर्ड होते हैं, याद रखना बेंट बैकवर्ड होते हैं। चलिए कैसे होते हैं, बेंट बैकवर्ड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देखिए, ये कह रहा है, यहाँ देखिए specific speed of hydraulic turbine depends upon. तो specific speed of hydraulic turbine होती है वो किस पे डिपेंड करेगी भाई बताइए, speed power developed, developed in the flow, इस पर नहीं करेगी, ठीक है। और आगे देखिए speed power developed and head, ठीक है, इस पर करेगी, speed power developed and head पे करेगी। अब यहाँ पे स्पेसिफिक ऑफ टर्बाइन जो होती है वो टर्बाइन के लिए N S is equal to क्या होता है, एन रूट पी एच की पावर फाइव बाई फोर, ठीक है, याद रखना एच की पावर फाइव बाई फोर होती है, ये होती है टर्बाइन के लिए। पंप की अगर मैं बात करूँ तो पंप के केस में क्या होता है, एन रूट क्यू एच की पावर कितनी होती है, थ्री बाई फोर, ठीक है, ये पंप के केस में है, और ये किसके केस में है, टर्बाइन के केस में है, ठीक है, याद रखना। तो दोनों याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बहुत ज़्यादा आता है और किस पे डिपेंड करती है वो भी पता होना चाहिए। यहाँ देखिए question number twenty four, casting of a centrifugal pump is a design to minimise. तो casting of a centrifugal pump होती है वो किससे डिज़ाइन करेंगे, वो लॉस ऑफ काइनेटिक एनर्जी, ठीक है, लॉस ऑफ काइनेटिक एनर्जी पे करेंगे। तो देखिए आगे देखिए क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पच्चीस देखिए, अब थर्मोडायनेमिक्स के, ठीक है, उस टाइम पे क्या होता था दो हज़ार पंद्रह के टाइम पे, पंद्रह सोलह तक बता रहा हूँ मैं आपको, कि जो क्वेश्चन देता था ना फ्लूइड मैकेनिक्स का दे रहा है तो फ्लूइड मैकेनिक्स के लगा, लगातार उसने पच्चीस क्वेश्चन दे दिए, थर्मोडायनेमिक्स का क्वेश्चन दे दिए लगातार उसने बीस क्वेश्चन दे दिए, इस तरीके से क्वेश्चन देता था। अब नहीं देता, अब मिक्स देता है, ठीक है, लगभग लगभग शायद मिक्स होंगे। पच्चीस देखिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पे पच्चीस देखिए आ, क्या आ रहा है, for the supplying feed water to boiler which of the following pump is not used. तो इसका आंसर क्या होने वाला है, गियर पंप, ठीक है। बॉयलर में पानी की आपूर्ति हेतु इसमें कौन सा पंप प्रयोग नहीं किया, देखो स्टीम इंजेक्टर किया जाता है, रेसिप्रोकेटिंग पंप किया जाता है, मल्टी सेंट्रीफ्यूगल पंप किया जाता है, लेकिन गियर पंप यूज नहीं किया जाता, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे क्या है क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 26 देखिए, ये steam, steam table the entropy is known as zero for. तो स्टीम टेबल में जो एंट्रोपी होती है वो सैचुरेटेड लिक्विड के लिए होती है, ठीक है, saturated liquid zero point eight degree Celsius के लिए होती है, ठीक है, याद रखना इसको। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 27 देखिए, 27 देखिए, for close system the difference between the heat added of the system at the work done by the system is equal to change in क्या होगी, बहुत इंपॉर्टेंट भाई क्वेश्चन है। तो इसका आंसर क्या होने वाला है, इंटरनल एनर्जी, ठीक है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है भाई, ठीक है, इसको तैयार करके रखना क्योंकि बहुत बार पूछा जाता है ये क्वेश्चन। तो ये हो गया। देखो यहाँ पे एक इंटरनल एनर्जी का जो फॉर्मूला होता है, देखो D Q is equal to D U plus D W होता है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं डी यू निकालूंगा, देखो ये वाली जो डी यू निकालूंगा मैं, डी यू निकालूंगा तो D Q minus D W हो जाएगा, ठीक है, इस तरीके से एक फार्मूला बन जाता है। तो याद रखना इसको, चेंज इन इंटरनल एनर्जी होती है, ठीक है, डिफरेंस बिटवीन the system. देखो मैं आपको सीधे सीधे क्लियर बता दूं, देखो ये वाला जो फार्मूला है D Q minus D W और डी यू, यही इसको ही बोल रहा है। वो कह रहा है कि difference between the heat added the system and work done. तो वर्क डन और हीट एडेड का जो डिफरेंस होता है वो इंटरनल एनर्जी के बराबर होता है, ठीक है। ये किससे निकला, डी, ये किससे निकला, डी क्यू बराबर D U plus D W से निकला है, ठीक है, ये इससे निकला है ये वाला फॉर्मूला। जब इसको डी यू की अगर मान निकालोगे इसका तो ये निकलेगा, ठीक है, याद रखना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट इस तरीके से पूछ लेता है। क्वेश्चन नंबर 28 देखिए, देखिए the reading of the pressure gauge fitted on a vessel 25 bar 25 bar, the atmosphere pressure is 1.30 bar and the value of G 9.81 metre per second square, the absolute pressure is the vessel is. तो बताइए क्या होगा। देखिए यहाँ पे हमने एक फार्मूला पढ़ा है, ठीक है, क्या पढ़ा है, P absolute is equal to P absolute is equal to P gauge plus P A T M, ठीक है, यही पढ़ा है ना। तो गेज प्रेशर कितना है बताइए। देखिए गेज प्रेशर जो है अपना वो 25 है, ठीक है, ये है 25 बार, और प्लस यहाँ पे ए टी एम प्रेशर है वो कितना है 1.03 बार। तो इसको जब जोड़ोगे तो 26.03 बार आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है, 26.03 इसका आंसर आ जाएगा सी, ठीक है, याद रखना। चलिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये 28, याद रखना। देखो यहाँ थर्मोडायनेमिक्स क्वेश्चन है, the expression यहाँ पे ये दे रहा है integration P D V, P D V can be use for obtaining work. तो देखिए ये वाला जो होता है ना इस तरीके का, वो नॉन फ्लो रिवर्सिबल प्रोसेस होता है, ठीक है, non flow reversible steady flow reversible process के लिए माइनस का इंटीग्रेशन 1 से 2 पी डी वी होता है, ठीक है, याद रखना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
तो I hope आपको थोड़ा सही लग रहा होगा, ठीक है। जहाँ तक है वीडियो को भाई लाइक कर देना। देखो थोड़ा समय तो मैं निकालता हूँ आपके लिए कभी कभार, क्योंकि मुझे अभी टाइम नहीं मिल पाता है आपको वीडियो बनाने के लिए, लेकिन सोच रहा हूँ कंटिन्यूस वीडियो बनाया करूँगा, ठीक है, टाइम मिलेगा वैसे ही। देखिए ये कह रहा है in increase the entropy of system represent. तो इंक्रीज ऑफ, जैसे एंट्रोपी आप देखो, जैसे मान लो एंट्री का फॉर्मूला क्या था, D S is equal to D Q upon T, ठीक है, डी क्यू अपॉन टी होता है, डी एस होती है आपकी क्या एंट्रोपी। तो एंट्रोपी का मतलब होता है आपका डिग्रेशन ऑफ एनर्जी, मतलब डिग्रेशन ऑफ एनर्जी होता है, ठीक है, ऊर्जा का क्षय होना। एंट्रोपी बढ़ाओगे तो क्या होगा, टेम्परेचर बढ़ेगा, ठीक है। और एंट्रोपी अगर बढ़ाओगे आप तो क्या होता है, ये इंटर जो हीट है ना, क्यों आप हीट दे रहे हो, ठीक है, इसकी प्रोपोर्शनल है ना, तो ये क्या होगा, ये बढ़ेगी, ठीक है। तो याद रखना डिग्रेशन ऑफ एनर्जी, ऊर्जा का क्षय होता है यहाँ पे अगर एंट्रोपी का इंक्रीज करते हैं तो, ठीक है। चलिए, क्षय मतलब ऊर्जा एनर्जी जो होती है वो खर्च होती है, डिग्रेशन होती है, ठीक है। A perpetual motion machine is, तो पी एम एम वन इसको बोलते हैं, पी एम एम वन। तो क्या होता है, a hypothetical machine whose operation would violate as the law of thermodynamics, ठीक है। ये इसका आंसर हो जाएगा D answer. P M M one बहुत इंपॉर्टेंट है, मैंने बहुत बार कराए हैं, थर्मोडायनेमिक्स की वीडियो देख लेना जहाँ तक है। देखिए आप प्ले लिस्ट में जाइए, प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ पे आप सर्च करिए, देखिए देखिए वहाँ पे जाके बहुत अच्छे अच्छे मैंने वीडियो वीडियो बना रखे हैं, वो देखिए ध्यान से, मैंने डिटेल में कराया है बहुत सारी चीज़ों को। तो अब हर बार को एक चीज़ को डिटेल में मैं यहाँ पे तो नहीं करा, बोर्ड होता मेरे पास तो मैं करा देता आपको, समझ रहे हो ना। देखिए temperature of a gas is produce due to, तो टेम्परेचर ऑफ गैस प्रोड्यूस होता है वो कहाँ से होगा भाई, काइनेटिक एनर्जी ऑफ मॉलिक्यूल, ठीक है। इसका एक फॉर्मूला होता है सी बराबर अंडर रूट में थ्री के टी अपॉन एम, ये याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आता है। चलिए बत्तीस के बाद तैंतीस देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री देखिए, the level of oil engine cylinder should be checked. तो लेवल ऑफ जो लेवल ऑफ ऑयल होता है इंजन का वो किससे चेक करते हैं, the before starting, मतलब ये कह रहा है कि प्रारंभ करने से, मतलब इंजन को चालू करने से पहले आपको इसका लेवल चेक करना चाहिए, ठीक है, बिफोर स्टार्टिंग। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है ये वाला तो। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर देखिए, which part is not common between the petrol and diesel engine, बताइए। तो not common, ठीक है, फ्यूल इंजेक्टर होता है, ठीक है, फ्यूल इंजेक्टर, बाकी air cleaner, exhaust cleaner, battery, ये सब इसमें यूज़ करते हैं। बाकी फ्यूल इंजेक्टर होता है वो क्या आता है, not common होता है, ठीक है, कॉमन नहीं है ये। फ्यूल इंजेक्टर आपका किस में यूज़ करते हैं, आपका डीजल इंजन में यूज़ करते हैं, ठीक है। स्पार्क प्लग होता है वो किस में यूज़ करते हैं, आपका पेट्रोल इंजन में, पेट्रोल इंजन में करते हैं। और सी आई जो इंजन वो होता है वो किसको बोलते हैं, डीजल इंजन को बोलते हैं, ठीक है। सी आई इंजन कंप्रेस्ड क्या हो गया इसका, क्या होता है, कंबशन इग्निशन इंजन होता है। सी आई क्या होता है, कंबशन इग्निशन इंजन होता है, और एस आई होता है स्पार्क इग्निशन इंजन होता है, ठीक है। एस आई को पेट्रोल इंजन बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पे पेट्रोल इंजन की जो वो होता है, क्या कहते हैं, यहाँ पे सिक्स टू टेन होता है, ठीक है, कंप्रेशन रेशियो। यहाँ पे होता है कितना, पंद्रह से पच्चीस होता है डीजल इंजन का, याद रखना, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे बात करें हम पैंतीस की, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव देखिए, by adding a tetraethyl lead is isooctane, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ऐड कर रहे हैं आप टेट्राएथाइल लेड आइसोऑक्टेन में, ठीक है, आइसोऑक्टेन में टेट्राएथाइल लेड आप यूज़ कर रहे हैं तो नॉकिंग बी कम्प्लीटली सरप्राइज, मतलब नॉकिंग को पूर्ण रूप से हटाया जा सकता है, ठीक है। नॉकिंग मतलब आवाज़ आती है खटर पटर की, आपने देखी होगी बाइक में या गाड़ी में, तो हम एडिंग करेंगे टेट्राएथाइल लेड, इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा, तो हम नॉकिंग को कम कर सकते हैं, ठीक है, याद रखना। चलिए, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट था ये। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स देखिए, थर्टी सिक्स देखिए, एक carburettor proper property adjust in sea level will supply, तो यहाँ पे क्या होगा, to rich mixture of high altitude, ठीक है, यहाँ पे टू रिच मिक्सचर होगा हाई एल्टीट्यूड, छत्तीस का हो जाएगा ये आंसर इसका। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखिए थर्टी सेवन, आइसो ऑक्टेन है, तो आइसो ऑक्टेन याद रखना, आइसो ऑक्टेन का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, सी एट एच एटीन। और यहाँ पर नेचुरल केमिस्ट्री वाला फॉर्मूला हम देखेंगे तो C N S C N S two N plus two में, ठीक है, और मतलब ऑक्टेन उसके लिए क्या है, मैथ है प्रोपेन एट आइसो ऑक्टेन, ठीक है, आइसो ऑक्टेन बोलेंगे तो यहाँ पे इसी से निकलता है ये सी एट एच अठारह, ठीक है। अगर सी बराबर आप एट रखोगे तो एच अठारह हो जाएगा, कि दो नौ दिन अठारह, ठीक है, एच अठारह हो जाएगा, ठीक है, तो इम्पोर्टेंट है ये। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन देखिए, question number thirty eight, thirty eight देखिए कह रहा है for the same maximum pressure and temperature. देखिए मैक्सिमम प्रेशर एंड टेम्परेचर जो होता है वहाँ पे क्या होगा भाई, वहाँ पे होगी, इसका आंसर क्या होगा, diesel cycle is more efficient Otto cycle, ठीक है, डीजल साइकिल जो होगा वो मोर एफिशिएंट होगा as compare to Otto cycle, ठीक है। अगर आपका सेम मैक्सिमम प्रेशर होगा, ठीक है, और इफिशियंसी अगर आपकी बराबर ज़्यादा होगी, इफिशियंसी या सेम होगी तो ऑटो डुअल डीजल, तो ऑटो साइकिल वहाँ पे ज़्यादा होगा, याद रखना। अगर इफिशियंसी के केस में बात करें यहाँ पे तो ऑटो साइकिल की इफिशियंसी ज़्यादा होती है as compare to diesel cycle, ठीक है। और अगर वैसे बात करें, जैसे मान लो कि इस मैक्सिमम प्रेशर पे बात करें, प्रेशर के केस में बात करें तो प्रेशर के केस में इफिशियंसी की वो होगी तुम्हारी, प्रेशर के केस में तो डीजल साइकिल की इफिशियंसी होगी वो ऑटो साइकिल की केस में ज़्यादा होगी, ठीक है, याद रखना। तो ऑटो डुअल डीजल ये याद रखना, या ये याद रखना है आपको, ठीक है, बता चुका हूँ बहुत बार, आपको पता होगा। देखो ये कह रहा है For the curve shown in a given figure is characteristic of diesel engine, what does the Y axis represent. ठीक है, वाई एक्सिस रिप्रेजेंट। देखिए ये आपको ये वाला ये एक्सिस है, ये वाली एक्सिस है, तो वाई एक्सिस जो होती है वो टेम्परेचर कंजप्शन, फ्यूल कंजप्शन, ठीक है, टोटल फ्यूल, ये वाली जो एक्सिस है वो टोटल फ्यूल कंजप्शन के लिए यूज होती है, और स्पेसिफिक फ्यूल कंजप्शन के लिए ये वाली लाइन होती है, ठीक है, ये वाली लाइन याद रखना, और पावर के लिए ये लाइन है, समझ में आ रहा होगा, ठीक है। ये कौन सी लाइन है, बाई एक्सिस वाली लाइन है, वो बता रहा हूँ, टोटल फ्यूल कंजप्शन की है, ठीक है, टोटल फ्यूल कंजप्शन, और ये स्पेसिफिक फ्यूल कंजप्शन की है बाकी, ठीक है। ये आपका आ जाएगा तो क्या हो जाएगा, टोटल फ्यूल कंजप्शन, बाई वाली जो लाइन थी ना ये वाली, वो टोटल फ्यूल कंजप्शन की लाइन थी, ठीक है। ये इस तरीके से चार्ट आते हैं भाई, याद रखना। क्वेश्चन नंबर चालीस देखिए, ये कह रहा है if the petrol engine by mistake diesel fuel is supplied then engine, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा आता है ये क्वेश्चन, ठीक है। तो पेट्रोल इंजन जैसे मान लो ये पेट्रोल इंजन है, ठीक है, ये पेट्रोल इंजन है, ये पेट्रोल इंजन है, हाँ ठीक है, और आपको क्या करना है, in petrol engine mistake diesel fuel, ठीक है, यहाँ पे डीजल है, ये ये डीजल है, ठीक है, ये ऑयल है भाई, ठीक है, ये ऑयल है, इसमें ये मिलाया जा रहा है, ठीक है, तो ये चलेगा नहीं, ठीक है, क्या आएगा, not run, ठीक है, not run important है भाई, तो चलेगा नहीं। अब मान लो कि ये पेट्रोल इंजन है, ठीक है, ये पेट्रोल इंजन है, सॉरी ठीक है, ये डीजल इंजन है, डीजल इंजन ये है, ठीक है, और ये पेट्रोल मिलाई जा रही है इसमें, पेट्रोल इंजन अगर डीजल इंजन में मिलाई जाएंगे तो हाई नॉकिंग होगी। ये दोनों क्वेश्चन आप याद करना है आपको। अगर डीजल डीजल अगर पेट्रोल इंजन में मिला रहे हैं तो चलेगा नहीं, क्योंकि यहाँ पे सब कंप्रेशन रेशियो का खेल होता है। आपको डिटेल में बताऊंगा मैं, कंप्रेशन रेशियो मतलब अब उसका डीजल इंजन का ज़्यादा होता है, पंद्रह से पच्चीस होता है, और यहाँ पे क्या होगा, इसका कंप्रेशन होती है सिक्स टू टेन, तो यहीं पे जाम हो जाएगा, वो चलेगा नहीं, ठीक है। मगर लेकिन अगर पेट्रोल को अगर डीजल डीजल इंजन में हम डालते हैं, ठीक है, तो क्या होगा, हाई नॉकिंग हो गई, क्योंकि पेट्रोल की जो कंप्रेशन रेशियो होता है वो सिक्स टू टेन होता है, ठीक है, six to ten compression ratio वो नॉक वो मतलब जल जाता है, कंप्रेस हो जाता है। अब तुम हाई ज़्यादा कंप्रेशन पे अगर उसको डालोगे तो हाई नॉकिंग तो होएगा ही वो, ठीक है। डिटेल में समझने वाली चीज़ है ये, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको बता दूंगा मैं, ठीक है। बाकी मैं यहाँ बता दिया, ठीक है। इसका आंसर क्या होगा अभी, not run, ठीक है। कब होगा, जब आप डीजल को डीजल को ना डीजल को, ठीक है, डीजल को अगर पेट्रोल इंजन में डालोगे, ठीक है, तो not run, ठीक है, याद रखना। क्वेश्चन नंबर इकतालीस देखिए, क्वेश्चन नंबर इकतालीस देखिए, if the lubricant for a automobile to use under sub zero temperature is to selected, which of the following property get property consideration. एक वाहन के लिए यदि स्नेहक को शून्य से नीचे तापमान के लिए चयनित किया जाए तो इनमें से कौन सा गुणधर्म प्राथमिकता मिलेगी, ठीक है, तो पोर पॉइंट मिलेगा, ठीक है। क्या होगा यहाँ पे आंसर हो जाएगा पोर पॉइंट, याद रखना। चलिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखिए बयालीस, बयालीस देखिए, in diesel engine the pipe carrying fuel from fuel pump to nozzle is made of. कह रहा है डीजल इंजन में वह नलका जो ईंधन से ईंधन, ईंधन को ईंधन पंप से नॉक नोजल तक ले जाती है, इसको क्या किससे बनी होती है, ठीक है, तो स्टील की बनी होती है, ठीक है, स्टील की बनी होती है ये। चलिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखें तैंतालीस, बैफल्स आर प्रोवाइड, बहुत ही इंपॉर्टेंट है भाई, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। बैफल्स आर प्रोवाइड, तो बैफल्स होती है वो किस में प्रोवाइड की, एयर कूल्ड इंजन ओनली, ठीक है, एयर कूल्ड इंजन होते हैं उसमें बैफल्स प्रोवाइड की जाती हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखते हैं forty four, in a Lancashire boiler the economics is located. तो लंकाशायर बॉयलर होता है वो बताइए किस, क्या आंसर होगा इसका, इसका आंसर होगा बिफोर एयर पीरियड, ठीक है, वायु पूर्वता पूर्व ताप से पहले। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखते हैं forty five, locomotive boiler is produce steam at. तो लोकोमोटिव बॉयलर होता है वो स्टीम प्रोड्यूस करता है, वो देखिए वेरी हाई रेट पे, ठीक है, वेरी हाई रेट पे करता है, तो इसका आंसर ये हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स देखिए, कह रहा है for the same diameter and thickness of a tube fire tube boiler as compare to water tube boiler. कह रहा है समान व्यास तथा मोटाई की नलका होने पर फायर ट्यूब वाष्प उत्पादक यंत्र की वाटर ट्यूब की तुलना में क्या होगा, मोर हीटिंग सरफेस होगी, ठीक है, मोर हीटिंग सरफेस। चलिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखिए फोर्टी सेवन, लाइक कर देना भाई, ठीक है, मतलब थोड़ी तो मेहनत लग रही है जहाँ तक मैं आपको कुछ भी करा रहा हूँ, डेटा आप देख सकते हो, इस तरीके का पेपर आया हुआ है, ठीक है। मैं ये नहीं कह रहा आप फोर्स तरीके से देखो इसको, मन चाहे तो देखो, नहीं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, मैं किसी को प्रेशर नहीं करता हूँ, ठीक है। और ना किसी से इतना बोलता हूँ कि आप मतलब मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो ही करो। अगर मुझे पैसा ही कमाना होता, मैं रियली आपको बता दूँ, पैसा ही कमाना हो अगर मुझे होता तो मैं रोज़ वीडियो बनाता, कुछ ना कुछ वीडियो बनाता रहता, उल्टा सीधा जो भी है। कभी कभार वीडियो बनाता हूँ कि थोड़ा सा आपको पता चलता रहे कि क्या क्या है, ठीक है, समझ में आ रहा होगा जहाँ तक है। तो देखिए, if circulation of water is boiler is made by pump then it is known as. जब एक वाष्प उत्पादक यंत्र में पानी का प्रचालन पंप द्वारा किया जाता है तो इनमें से क्या कहलाता है, ठीक है, क्या कहलाता है, फोर्स सर्कुलेशन बॉयलर, ठीक है। मतलब अगर नॉर्मल पे नहीं हो रहा है, ये फोर्स पे हो रहा है, ठीक है, सर्कुलेशन ऑफ वाटर हो रहा है, जब फोर्स पंप के द्वारा किया है तो फोर्स सर्कुलेशन होगा इसमें, ठीक है। चलिए यहाँ पे स्क्रोमेट्रिक देखिए, याद रखना, stoichiometric air fuel ratio volume for combustion methane के लिए है ये, ठीक है। मैथेन के केस में होगा तो मैथेन के केस में nine point five two ratio one होगा, और सिंपल कितना होता है, जैसे पंद्रह रेशियो वन होता है, ठीक है, याद रखना। पेट्रोल, चलिए ये देखिए यहाँ देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, the device use for empty for boiler when required and discharge the mud scale of sediment which the accumulated at the bottom of the boiler is known as. ठीक है, ये बहुत अच्छी लेवल के क्वेश्चन है ये, ठीक है, इस तरीके के क्वेश्चन नहीं है। जैसे देखिए यहाँ पे देखिए, सफाई आवश्यक होने पर बॉयलर की तली में जमे कीचड़ गाद को निकालने हेतु बॉयलर को खाली करने के लिए क्या यूज़ किया जाता है भाई, यहाँ पे किया जाता है ब्लो ऑफ कॉक। ठीक है, यहाँ पे ब्लो ऑफ कॉक यूज़ की जाती है। डी आंसर इसका हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखिए पचास, सत्तर क्वेश्चन कराने वाला हूँ, ठीक है। In glass tube type, tube water type, ठीक है, level indicator for a boiler, one end of tube is connected to water space and other boiler is end is connected to. कह रहा है एक बॉयलर के लिए कांच की नल का तरह तरह के जल स्तर संकेत में नल का एक सिरा जलीय क्षेत्र से जुड़ा होता है, अन्य सिरा किससे जुड़ा होता है, ठीक है, तो अन्य सिरा जो होता है वो जुड़ा होता है super heated steam of super heater, ठीक है, याद रखना इसका आंसर ये हो जाएगा। यहाँ पे देखिए ये बहुत डिटेल में पढ़ने वाले क्वेश्चन है ये, अभी जो सुपर हीटर ये ये कुछ क्वेश्चन थे ना, इसको डिटेल में आप पढ़ोगे तभी समझ में आएगा, वैसे आपको रट्टा मारने से कुछ मतलब नहीं है। The function of feed check valve, तो feed check valve regulating water supply, ठीक है, फीड चेक वाल्व जो होता है, फीड चेक का वाल्व मतलब आपको किसी में आप वाल्व यहाँ पे, ठीक है, यहाँ से आपको क्या करना है, यहाँ से आपको पानी यहाँ पे इसमें टैंक में भरना है, ठीक है, पानी, तो फीड चेक वाल्व लगा होगा, तो रेगुलेटेड वाटर सप्लाई होती है इसमें। यहाँ पे ये क्या है, बॉयलर है, ठीक है। चलिए यहाँ देखिए question number fifty, spot of odd one, तो ऑड वन क्या होगा, देखिए यहाँ पे ऑड बता रहा है मतलब विषम पहचाने, तो स्पेसिफिक एंथैल्पी होती है एच बराबर you plus P V होती है, याद रखना इसको। काइनेटिक एनर्जी होती है ए के बराबर हाफ एम बी स्क्वायर होता है, वर्क होता है एफ इंटू डी होता है, प्रेशर होता है पी बराबर एफ अपॉन ए, ठीक है, एफ अपॉन ए हो जाएगा यहाँ पे। तो इसका आंसर क्यों क्यों क्या हो जाएगा भाई, यहाँ हो जाएगा इसका आंसर वर्क, ठीक है। आप सभी लोग बताओगे मुझे, ठीक है, सभी लोग बताओगे एक क्वेश्चन नंबर बावन में ये ऑड क्यों है, ठीक है, ये है ना वो ऑड क्यों है, why is work is odd, यहाँ पे बताओगे, ठीक है। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री देखिए, यहाँ देखो maximum heat is lost in a boiler due to, boiler में अधिकतम ऊष्मा हानि इनमें से किस कारण होती है, तो होती है भाई फ्यूल गैस के कारण, ठीक है, जो अधिकतम ऊष्मा हानि होती है मतलब loss boiler due to maximum heat loss होता है वो फ्यूल गैसेस के कारण होता है। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर देखेंगे, fifty four which element regulate the pressure stroke in a diesel stroke in a fuel inject pump is the diesel engine. Diesel engine की ईंधन अंतःक्षेप पंप में दाब घात को कौन सा भाग नियंत्रित करता है, वो कंट्रोल रैक करता है, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई बहुत ज़्यादा, एस एस सी में बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव देखिए, ये कह रहा है what could be probable reason of power loss in a diesel engine, तो लो इंजेक्शन प्रेशर, ठीक है, लो इंजेक्शन प्रेशर इसका आंसर हो जाएगा सी। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर छप्पन, fifty six, the terms air injection associated with fuel injection system of IC engine means injection, ठीक है, ये कह रहा है एक आईसी इंजन की ईंधन इंजेक्शन प्रणाली से संबंधित शब्द एयर इंजेक्शन का अर्थ इनमें से किसके इंजेक्शन से है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है अभी। तो इसका आंसर क्या होने वाला है, इसका आंसर हो जाएगा लिक्विड फ्यूल एयर, ठीक है, लिक्विड फ्यूल एयर हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पे सत्तावन देखिए, fifty seven, a normal diesel engine will need minimum changes if made to run on, ठीक है। तो देखिए पेट्रोल से चलेगा, अल्कोहल से चलेगा, अमोनिया से, मतलब लेकिन केरोसिन है, ठीक है, ये कह रहा है केरोसिन से नहीं चलेगा। क्या कह रहा है इस क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक सामान्य डीजल इंजन को न्यूनतम परिवर्तन की आवश्यकता होती है, न्यूनतम परिवर्तन, ठीक है, इसमें कौन से किस पे चलने के लिए बनाया जाए, ठीक है, तो किस पे चलने के लिए बनाया जाए भाई, इस पे बनाया जाता है केरोसिन पे, ठीक है, केरोसिन पे चलने के लिए बनाया जाए। केरोसिन ऑयल हम बोलते हैं मतलब, लेकिन वो सिंपल एक वाइट कलर का इसमें कुछ एडेड करते हैं, ठीक है, आपको मैं क्लियर बता दूं, केरोसिन ऑयल में जो कलर होता है ब्लू टाइप का, कुछ केमिकल ही यूज़ करते हैं उसमें, ठीक है। और ये आपको बता दूं जो एयर एरोप्लेन जो होता है, ठीक है, जो एरोप्लेन होता है, जो एरोप्लेन होता है उसमें जो यूज़ होती है वो केरोसिन ऑयल ही होता है, ठीक है, केरोसिन ऑयल ही होता है एक तरीके का, जो रिफाइनरी में काम कर रहे हैं उनको पता होगा, ठीक है, तो उसको केरोसिन सीन ऑयल ही बोलते हैं। चलिए यहाँ देखिए reference fuel knocking rate SI engine, तो ये क्या होगा, इसका आंसर बताइए 58 का। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा भाई एन हेप्टेन एंड आइसोऑक्टेन, ठीक है, किसके लिए, ऐसा इंजन के लिए, ऐसे इंजन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, याद रखना, n heptane isooctane, n heptane isooctane हो जाएगा इसका आंसर। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 59 देखिए कह रहा है by higher octane rating of SI engine it's it is meant that the fuel has, तो क्या आंसर होगा, lower ignition delay, lower ignition delay हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 60 देखिए, द ऑटोमोबाइल कह रहा है the automobile exhaust will have maximum of hydrocarbon when the vehicle is, तो ऑटोमोबाइल में हाइड्रोकार्बन का निकास अधिकतम होता है वो जब वाहन क्रूजिंग है, ठीक है, क्रूजिंग होता है तब।
हाइड्रोकार्बन। चलिए 61 का देखिए, control of maximum of oil pressure in the lubrication system affected by, तो इसका आंसर क्या होगा? Pressure relief valve, pressure relief valve इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 62 देखिए, 62, what technique is adopted for lubricant for the cylinder of scooter engine. एक स्कूटर इंजन के लिए के सिलेंडर के स्नेक के लिए कौन सी तकनीक अपनाई जाती है? तो स्कूटर इंजन होता है उसमें कौन सी तकनीक अपनाई जाएगी आपको लुब्रिकेशन के लिए, वो अपनाई जाएगी कौन सी बताइए? पेट्रोल लुब्रिकेशन, तो पेट्रोल लुब्रिकेशन, ठीक है, इसका आंसर होगा डी। चलिए 63 देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, what is the anti freeze solution commonly use to automobile. बहुत इंपॉर्टेंट एंटी फ्रीज सॉल्यूशन मतलब कि उसमें से जमाने के लिए, ठीक है, मतलब जमे नहीं, तो उसके लिए अल्कोहल, ठीक है, इसका आंसर होगा बी आंसर, ठीक है, बी आंसर इसका हो जाएगा। चलिए यहाँ पे सिक्सटी सिक्सटी फोर देखिए, 64 आपको लिस्ट मैच करनी है, ठीक है, लिस्ट मैच करनी है, तो लिस्ट मैच कैसे करेंगे भाई, देखो, देखिए आइडियल, आइडियल कंडीशन में जो रेशियो होता है वो क्या होगा बताइए? आइडियल कंडीशन में जो रेशियो होता है वो होगा भाई क्या होगा, ये हो जाएगा दस ratio one, ten ratio one होगा। क्रूचिंग कंडीशन में जो होगा वो होगा भाई बीस रेशियो वन, कोल्ड स्टार्टिंग में होगा तेरह रेशियो वन और ये हो जाएगा डी का थ्री रेशियो वन, ठीक है। तो एक्चुअल में आंसर क्या हो जाएगा भाई, सी आंसर इसका हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे इसका आंसर सी हो जाएगा, ए का बी, ए का बी और बी का डी, सी का सी और डी का ए, याद रखना, ठीक है, देख लेना आराम से। तो हीट इंटरेक्शन बिटवीन इंपॉर्टेंट है काफ़ी, heat interaction between system and its surrounding, तो रेसिप्रो रिप्रेजेंट एनर्जी it's transit, ठीक है, हीट इंटरेक्शन होता है एनर्जी ट्रांजिट करने पर। अब देखिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखिए छियासठ, sixty six, the cylinder cyclic integral for process is, क्या होगा इसका आंसर? तो इसका आंसर होगा ज़ीरो, ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा ज़ीरो भाई। तो integration D Q minus D W होता है वो ज़ीरो होता है, ठीक है, साइक्लिक इंटीग्रेशन के लिए इंपॉर्टेंट है काफ़ी, पहले चैप्टर से है थर्मोडायनेमिक्स का पहला चैप्टर। यहाँ पे देखिए कह रहा है the internal energy of a ideal gas is a function of its absolute temperature only, तो जूल्स लॉ के लिए होगा, ठीक है, Joule's law D T upon D proportional D.
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट देखिए, सिक्सटी एट देखिए, which of the following characteristic does not change during reversible adiabatic process. तो एंट्रोपी हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है, एंट्रोपी इसका आंसर होगा। एंट्रोपी होता है D S equal to D Q upon T. Question number sixty nine देखिए, देखिए isothermal and adiabatic process, isothermal and adiabatic process identical at, तो एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है, सिक्सटी नाइन का। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, सॉरी सेवेंटी देखिए, सत्तर, in statistical thermodynamics entropy is defined as, कह रहा है एक सांख्यिकी ऊष्मा में एंट्रोपी को किस रूप से परिभाषित किया जाता है, तो डिग्री ऑफ रैंडमनेस, ठीक है, एंट्रोपी की जो डिफ-, हाँ, वो होती है डेफिनेशन, वो डिग्री ऑफ रैंडमनेस ही होती है, ठीक है। तो एंट्रोपी मैंने बता दिया है, डी एस इक्वल टू क्या होता है, डी क्यू अपॉन टी होता है, ठीक है। ये फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए। और आपको ये बताना कि एंट्रोपी जो होती है वो इंटेंसिव प्रॉपर्टी होती है या फिर एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी होती है, ये भी आपको बताना है, ठीक है। बाकी देखिए, बाकी मैंने देखो आपको सत्तर क्वेश्चन यहाँ पे करा दिए, एक तरीके का आपका रिवीजन हो जाएगा, ठीक है, आपका रिवीजन हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इस टाइप का पेपर आता है आपको। अगर नेक्स्ट इसके सत, कितने अस्सी क्वेश्चन बचे हुए हैं, ठीक है, तभी एक सौ पचास होंगे, अस्सी क्वेश्चन रिमेनिंग है। आपको अगर चाहिए, आपको अगर लग रहा है कि बना दो वीडियो, ठीक है, तो अस्सी क्वेश्चन मैं भी वो बना दूंगा, आप देख लेना एक बार उस वीडियो को, ठीक है। और भाई वीडियो को लाइक कर देना और हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। शेयर तो कोई करता ही नहीं है, मैं जानता हूँ कि कोई नहीं करता, क्योंकि सब अपनी तरफ दे-, अपनी अपनी तरफ देखते हैं, कोई किसी को शेयर नहीं करता, ठीक है, सपोर्ट तो करना ही नहीं चाहता। अब देखो अगर आप सपोर्ट करोगे, थोड़ा सा व्यू आएंगे, लोग देखेंगे, तब मुझे लगेगा कि मैं वीडियो बनाना, मुझे वीडियो बनाना चाहिए, ठीक है। अब मतलब कोई शेयर ही नहीं करता, व्यू नहीं आते हैं ज़्यादातर, तो फिर मतलब वीडियो बनाने में थोड़ा अच्छा नहीं लगता है, इसलिए मैं कम बनाता हूँ वीडियो, ठीक है। तो काम करना, आप वीडियो शेयर कर देना तो सही है थोड़ा सा, बाकी नेक्स्ट पार्ट बना दूंगा मैं, इसको लाइक भी कर देना, ठीक है। चलिए तो नेक्स्ट वीडियो मिलता हूँ। जय हिंद, जय भारत।